तो क्या हो, आपको गॉड दूसरे वर्ल्ड में समन करे हीरो बनाने के लिए, लेकिन उसको आपकी शक्ल पसंद नहीं आए तो वो आपको वेस्टलैंड में मरने को छोड़ दे। अब आप आगे क्या करोगे? Season 1 की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। तो एनिमे की शुरुआत मकोटो से होती है, जो बोलता है मैं अपनी डेमी ह्यूमन फैमिली के साथ खुशी खुशी रहता हूँ और मर्चेंट बन के पैसे कमाता हूँ, मेरे बहुत अजीब अजीब दोस्त भी हैं। अब मकोटो अपने मम्मी पापा के नक्शे कदम पर चलने वाला है, जो कभी यहाँ से जापान गए थे, और अभी मकोटो सीकी के साथ रोस्ट गार्ड अकेडमी जा रहा है शॉप खोलने के लिए। वो दोनों पैदल जा रहे थे। अगर वो लोग टेलीपोर्टेशन का यूज करेंगे तो गॉडेस को पता चल जाएगा और वो उसको फिर से किसी बैटल फील्ड में समन कर लेगी। सीकी मकोटो के लिए कोई अच्छा सा होटल देखने जा रहा था। मकोटो बोलता है कहीं पे भी मैं सो सकता हूँ, तो सीकी बोलता है अगर मियो और सिन को पता चल गया मैंने आपको सस्ती प्लेस में सुलाया है, वो मेरा मार मार के ढोल बना देंगी। सीन सिन पर आता है जो मियो से बोलता है तुमको मास्टर के लिए खाना बनाने का शौक चढ़ा है, इसलिए इन तीनों का हाल ऐसा हो गया। एमा, बैरन और छोटी सिन वो खाना खा के बेहोश हो गए थे। मियो बोलती है ये इतना बुरा भी नहीं है, ये तो सिर्फ सिंपल कड़ी राइस है जो मैंने मास्टर की मेमोरी में देख के बनाई है। सिन पूछती है तुमने मास्टर से इसकी रेसिपी पूछी और क्या तुमने इसको कभी खाया है? मियो बोलती है कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो तुम, मुझे मास्टर को सरप्राइज देना है और मैं कड़ी राइस कैसे खा सकती हूँ, वो दूसरे वर्ड की डिश जो है पगली। एमा पूछती है कड़ी राइस में ये ग्रीन ग्रीन क्या है? बैरन बोलता है ये तो मिनरल ओर है, वो भी सॉफ्ट मिनरल ओर जो सिर्फ वेस्टलैंड में मिलते हैं। ये सुन के छोटी सिन पान थूकती है, मतलब उसके मुंह से उल्टी हो जाती है। एमा बोलती है कड़ी में वो ग्रीन ग्रीन शिमला मिर्च होगी या कुछ और। तभी छोटी सिन अपने मुंह से पॉट का हैंडल निकालती है और बोलती है ये क्या है, मैं तो ये सोच रहा हूँ जब ये कड़ी राइस खा रही होगी तब इसको हैंडल नहीं दिखा क्या। मियो बोलती हो सकता है ये पॉट का हैंडल हो, लेकिन ये इतना बुरा भी नहीं है, और दूसरा हैंडल खा लेती है और अपनी कड़ी राइस खा के बोलती है तुम लोग बहुत नाटकबाज हो, ये इतनी भी बेकार नहीं बनी। सिन बोलती है मियो सब लोग तुम्हारी तरह मिनरल और, और बाकी कुछ भी नहीं खा सकते, मास्टर और डेमी प्लान के लोग तुम्हारी तरह पूरी दुनिया का आइटम डाइजेस्ट नहीं कर सकते, वो लोग ह्यूमन है मॉन्स्टर नहीं, समझी ना। मियो ये सुन के शौक होती है, लगता है बहन पढ़ने लिखने में थोड़े पीछे है, इसलिए उसको नहीं पता मॉन्स्टर और ह्यूमन दोनों अलग अलग होते हैं। मियो बोलती है लेकिन मैं अच्छे से फ्लेम को कंट्रोल कर सकती हूँ। सिन ब्रेड देते हुए बोलती है अच्छा ऐसा है तो एमा के जैसे इसको बेक करके बताओ। मियो अपनी नर्क की आग से पूरे ब्रेड को ही जला देती है। सिन बोलती है तुमसे कुकिंग का सी भी नहीं आता और तुमको मास्टर के लिए खाना बनाना है, जाओ पहले कुकिंग सीख के आओ। सीन मकोटो पर आता है जो ब्लू मीट अजीब फेस बना के खा रहा था। ओनर बोलता है तुम पहले से बेकार दिखते हो, कम से कम अच्छे से खाना खाने का ट्राई तो करो। मकोटो लिख के ओनर से पूछता है क्या ये स्लाइम से बना है? ओनर बोलता हाँ, लेकिन तुम लिख के क्यों बता रहे हो, मुंह खोलो और जो मर्जी बोलो। मकोटो बोलता है मैं कॉमन लैंग्वेज नहीं बोल सकता, और मन ही मन बोलता है ये सब उस फालतू गॉडेस की गलती है।
ओनर बोलता है तेरी जय हो, तू एडवेंचर है जो तेरे को स्लाइम के बारे में पता है। मकोटो बोलता है मैं गिल्ड में रजिस्टर तो हूँ लेकिन मेरा प्राइमरी काम मर्चेंट का है और मैं सीगे से रोस्ट गार्ड अकेडमी ट्रैवल करके आया हूँ। वहाँ सब लोग मकोटो को ईवल तरीके से देख रहे थे। मकोटो ओनर को एक गोल्ड कॉइन दे के जाने लगता है क्योंकि उसके पास अभी चेंज नहीं थे और बोलता है ऐसा करने से कहीं मैं बेकार मर्चेंट तो नहीं बनूंगा ना। फिर वो जा रहा था जहाँ सब लोग बोलते हैं ये डेमी ह्यूमन है या कोई नई प्रजाति का इंसान, लेकिन ये दिखने में तो बहुत बेकार है। मकोटो बोलते हैं मुझे पता था मास्क नहीं लगाने से लोग मेरे बारे में कुछ तो बोलेंगे, लेकिन इतनी फालतू बातें करेंगे वो नहीं पता था, लेकिन ये पहली बार से तो अच्छा ही है। फिर वो एडवेंचर गिल्ड में आता है। रिसेप्शनिस्ट वाला लड़का बोलता है तुमने लेवल वन री एंक में होते हुए स्पेशल मिशन कैसे पूरा किया। सब लोग मकोटो के बारे में बात करने लगते हैं, बोलते हैं ये दिखता तो बेकार है और उल्टा वीक भी है। मकोटो बोलता है मैं क्या करूं, मेरे स्टैट्स इंक्रीज ही नहीं होते। मकोटो मिशन चार्ट में मिशन देख रहा था, तभी वहां भाग के एक लड़की आती है जिसका नाम लाना है, जो बोलती है moon over the ruin castle ने हमारे विलेज पर फिर से अटैक कर दिया। मकोटो का जापान में इस नाम का फेवरेट सॉन्ग था। वो सोचता है एक सॉन्ग किसी को कैसे मार सकता है। लगता है अपने भाई ने डोरेमोन के जियान का गाना नहीं सुना। लाना बोलती है वो बैंडिट कब से विलेजर को मार रहे हैं, मैंने गिल्ड को इसकी रिक्वेस्ट भी दी तब भी तुम नल्लों से कुछ नहीं हो रहा। रिसेप्शनिस्ट वाला लड़का बोलता है वो बैंडिट सौ से भी ज्यादा है और अभी हमारे पास एडवेंचर भी नहीं है, चलो अगले महीने आना। लाना बोलती है हम लोग तो सीधे साधे लोग हैं जो गॉडेस की पूजा करते हैं, तब भी हमारे साथ ये सब क्यों हो रहा है। लाना के पास कुछ लोग आते हैं और बोलते हैं जब गॉडेस की पूजा करने से कुछ नहीं हो रहा तो हम एडवेंचर क्या ही कर लेंगे। लाना बोलती है गॉडेस तुम जो से लोगों की वजह से हम लोगों पर गुस्सा है। वो बोलते हैं हम तुम्हारी हेल्प करते हैं लेकिन तुमको हमें दूसरे तरीके से पे करना होगा। लाना मकाटो को रास्ते से हटने को बोलती है और वो रोने लगती है। मकोटो बाहर आ जाता है, तभी उसको अपनी इन्वेस्टिगेशन काई से पता चलता है रेस्टोरेंट से और एडवेंचर गिल्ड से कुछ लोग उसका पीछा कर रहे हैं। लाना को एडवेंचर गिल्ड वाले लोग परेशान कर रहे थे। मकोटो उसका पीछा करने वाले लोगों को लाना वाले आदमी पर फेंक देता है। आदमी बोलता है एक डेमी ह्यूमन दूसरे डेमी ह्यूमन की हेल्प कर रहा है। मकोटो उन सबको पप्पू बना देता है। लाना बोलती है एक डेमी ह्यूमन जैसे दिखने वाला आदमी तुम हमारी हेल्प क्यों कर रहे हो? मैं दिखता डेमी ह्यूमन हूँ लेकिन मैं ह्यूमन ही हूँ, प्रूफ किसी और दिन देता हूँ। और बताता है मैं कुजुनोहा हूँ, एक एडवेंचर कम मर्चेंट। फिर मकोटो लाना के फ्रेंड को अपनी हीलिंग का ऐसे हील करता है। ये पावर उसको सुकियोमी ने दी थी। लाना बताती है मैं हूँ लाना और ये है ईटो, हम दोनों टापा विलेज से हैं और ये एक वेयरवुल्फ है। मकोटो वेयरवुल्फ को कुछ और ही समझ रहा था। फिर मकोटो ईटो को उठा के जा रहा था और लाना से पूछता है क्या सच में moon over the ruin castle तुम्हारे विलेज पर अटैक कर रहे हैं, तुम गिल्ड के हिसाब से थोड़ी देर वेट क्यों नहीं कर लेती? लाना बोलती है नहीं, उन बैंडिट से हमारे सभी स्ट्रॉन्ग लोगों को मार दिया जिसमें से एक प्रेग्नेंट भी थी। विलेजर अपनी सभी सप्लाई उन लोगों को देने के लिए मान गए हैं जिससे वो हमारा पीछा छोड़ दें, लेकिन इस सबसे पहले उन लोगों ने जिस भी विलेज पर अटैक किया था उनकी सप्लाई लेने के बाद भी उन लोगों ने उनको मार दिया। अब कुछ नहीं हो सकता, टापा विलेज अब टपने वाला है, मतलब वो खत्म होने वाला है। तभी ईटो उठ जाता है और पूछता है गिल्ड हमारी हेल्प करने के लिए मान गया? लाना बोलती नहीं, ईटो बोलता है काश मैं स्ट्रांग होता तो तुम्हारी हेल्प कर पाता। लाना भी मनी मन बोल रही होगी, तू स्ट्रांग होता तो वहाँ बेहोश नहीं होता, नल्ले तू किसी काम का नहीं है। मकोटो बोलता है मैंने भी अपने हाथों से कुछ लोगों को मारा है, मुझे लगा था इस वर्ल्ड में ये सब कॉमन है, लेकिन तब भी उसको थोड़ा अजीब लग रहा है। मकोटो डिसाइड करता है वो इन लोगों की हेल्प करेगा और बोलता है तुम्हारा विलेज कहाँ है। फिर वो उन दोनों को अपने साथ उठा के ले जाने लगता है। लाना पूछती है तुम पक्का मर्चेंट ही हो ना। फिर वो लोग टापा विलेज आ जाते हैं। लाना विलेज के अंदर चली जाती है, एटो बाहर ही रहता है। मकोटो बोलता है तेरी बंदी तो अंदर चली गई, तू यहाँ क्या कर रहा है? एटो बोलता है क्योंकि मैं डेमी ह्यूमन हूँ और फॉरेस्ट के और अंदर रहता हूँ। लाना और कुछ टापा विलेज के लोग एटो से अच्छे से बात करते हैं, बाकी लोग डेमी ह्यूमन को ह्यूमन विलेज में आने नहीं देते। मकोटो को इन्वेस्टिगेशन का इसे पता चलता है बैंडिट्स ने फिर से विलेजर को टपका दिया है। मकोटो एटो से बोलता है मैं किसी काम से जा रहा हूँ। एटो बोलता है तुम पक्का मर्चेंट ही हो ना। मकोटो बोलता है तुम बेहोश होने का नाटक कर रहे थे क्योंकि तुम लाना को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए, मुझे ये सब पता है, लेकिन नेक्स्ट टाइम लाना को प्रोटेक्ट करने का करना तभी वो देगी, सॉरी सॉरी तुम्हारी बंदी बनेगी। और फॉरेस्ट में जाने लगता है बैंडिट्स को मारने। एटो उसको रोकता है और पूछता है जान न पहचान तुम हमारी हेल्प क्यों कर रहे हो? मकोटो बोलता है मून ओवर द रुइन कासल ये मेरा फेवरेट सॉन्ग है और बैंडिट्स उसका यूज कर रहे हैं, बस यही रीजन है और कुछ नहीं। और बोलता है मेरी शॉप पर डेमी ह्यूमन काम करते हैं, कभी वो तुम्हारे और टापा विलेज आए तो उनका अच्छे से ट्रीट करना। Scene Mio the master chef पर आता है जिसने फिर से न्यू डिश बनाई थी जिसको खा के लाइम, ऑर्क, मिस्ट, लिजार्ड, एलके, एक्वा, आयरिस और मोंडो सबकी हालत खराब थी। छोटी सिन और एमा मेडिकल किट लाने में लेट हो गई थी। लाइम पूछता है ये डिश में ग्रीन पत्ती खाने लायक तो है ना? मियो द मास्टर शेफ बोलती है बिल्कुल है ना, मैंने तो इसको वेस्टलैंड से जो लाया है। एलके बोलती है पागल मालकिन ये तो मॉन्स्टर पत्ती है जो मुंह में जाने के बाद अटैक करती हैं। लाइम अपने मुंह से पान थूकने लगता है। मियो बोलती है लेकिन मेरी मीट डिश बहुत अच्छी है। ऑर्क, मिस्ट लिजर्ड और मोंडो बोलते हैं घंटा अच्छी है, ये तो चब भी नहीं रही। छोटी सिन बोलती है मियो तुमने इन सबको मार ही डाला। एमा बोलती है इसमें ये इंडस्ट्रियल ऑयल है क्या? एक्वारिस बोलते हैं तुमने हमें ग्रीस खिला दिया, हम लोग तो यहाँ केला खाने आए थे। सिन बोलती है तुमने मीट में बनाना डाल दिया। मियो बोलती है मैंने देखा था सब फेमस रेस्टोरेंट वाले अपनी डिश में सब चीज डालते हैं। सिन बोलती है लेकिन तुमको याद रखना चाहिए सब लोगों को अलग अलग चीज पसंद होती है, सब लोग अपनी अपनी पसंदीदा डिश बताते हैं। एक्वायरस मोंडो मीट वाला केला खा के स्वर्ग सिधार जाते हैं। मियो बोलती है कुकिंग तो बहुत हार्ड है। सिन बोलती है तुमको मास्टर के लिए अच्छी डिश बनानी है तो लाइम से पूछो ना क्योंकि वो एक ह्यूमन जो है। लाइम भी मनी मन बोल रहा होगा मेरे को बीच में नहीं घसीटो, अपना तुम देखो इसमें मेरा क्या रोल काल। सिन मियो से बोलती है तुमको अच्छी कुकिंग करने के लिए कुकिंग सीखना होगा, इसलिए तुम पूरी दुनिया घूमो और कुकिंग करना सीखो। मियो बोलती है तुमने पहली बार काम की बात की सिन, और बोलती है मैं पूरी दुनिया घूम के मास्टर के लिए अच्छा खाना बनाना सीखूंगी। सब लोग इस बात से बहुत खुश थे और बोलते हैं बला टली। सिन अब अपनी ही कोई इन्वेस्टिगेशन करने जाने वाली थी। फिर सीन बैंडिट्स पर आता है जो बोलते हैं वो विलेज पैसा इकट्ठा कर रहा है और आज हमने कितने लोगों को मार दिया। मकोटो अपना मास्क लगाता है जिससे उसको कोई पहचान न पाए, लेकिन अपने भाई को ये नहीं पता कपड़े और हेयर स्टाइल तो उसने चेंज ही नहीं की।
तो कोई ना कोई तो इसको पहचान ही लेगा, तो मास्क लगाने का क्या ही फायदा। मकाटो साइलेंसिंग का एक यूज करके सभी बैंडिट्स को गूंगा बहरा कर देता है और एरो से उनको मारता है और बोलता है मैंने सोचा था मैं ह्यूमन की ये मामले में ज्यादा इंटरफेयर नहीं करूंगा, लेकिन देखो मैं उन्हीं की हेल्प कर रहा हूँ। और बैंडिट्स के पास जाता है, बैंडिट्स उस पर अटैक करते हैं, लेकिन मकोटो अपने कपड़ों की वजह से सेफ था जिसको डॉर्फ ने बनाया था। मकोटो अपने बो और एरो अंदर रखता है क्योंकि वो बैंडिट्स में एरो वेस्ट नहीं करना चाहता था। ये तो वही बात हुई, चॉकलेट खानी भी है और बचानी भी है। और बोलता है जब एमा ने मुझे फायर मैजिक सिखाया था तब मैं उसको अच्छे से कंट्रोल नहीं कर सकता था, लेकिन अब करने लगा हूँ। और फायर से बो और एरो बनाता है। साइलेंसिंग का डीएक्टिवेट हो गई थी। मकोटो एरो शूट करता है, वहाँ बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जिसकी वजह से लाना और बाकी लोग को भी आवाज सुनाई देती है। मकोटो के अटैक से सबका हाल फटेहाल हो गया था। लीडर जान की भीख मांग रहा था। मकोटो बोलता है मैं तुमको जाने दे रहा हूँ, लेकिन फिर से moon over the ruin castle का नाम यूज नहीं करना। तभी वहाँ सभी विलेजर आते हैं और देखते हैं सभी बैंडिट्स बंधे हुए हैं। लाना एटो से बोलती है क्या ये उसी सन्न भन्न का काम है, लगता है गॉडेस ने हमारी विश सुन ली। अगर यहाँ मकोटो होता तो वो तो यही बोलता है तुम्हारी हेल्प मैंने की है और तुम उस कचड़ा गॉडेस को थैंक्स बोल रहे हो। सीन मकोटो पर आता है जो सीकी के साथ था, जो पूछता है मास्टर आप कहाँ थे, मैं आपको कब से ढूंढ रहा था, मैंने आपके लिए एक होटल खोज लिया है जिसका रेंट तीन गोल्ड कॉइन पर नाइट है, और मैंने ये भी सुना है बाकी दोनों हीरो को लीमिया और ग्रेट्रोनिया बड़े अच्छे से रख रहे हैं, तो मैं पीछे कैसे रह सकता हूँ। मकोटो सोचता है ये दोनों तो उस बैटल फील्ड में थे जिसमें गॉडेस ने मुझे फेंक दिया था, और बोलता है कुछ ही टाइम की तो बात है, हम दोनों आमने सामने आने ही वाले हैं। चलो पास्ट में चलते हैं। सीन मकोटो के दूसरे वर्ड में समन होने के पहले आता है जहां वो कुछ डॉक्यूमेंट ले जा रहा था। तभी उसको काउंसिल प्रेसिडेंट बुलाती है जिसका नाम हिबिकी है, जो बोलती है तुम्हारे डॉक्यूमेंट में गलत डेट प्रिंट हो गई है, तुम ये लो सही वाला और लेके जाओ। फिर मकोटो वहां से जाने लगता है। हिबिकी बोलती है तो ये है आरसी क्लब का नया हीरो, लेकिन ये हीरो जैसे तो दिखता नहीं है, लेकिन मेरे को तो सब पका पकाया मिल जाता है। हिबिकी के पास बहुत सारे अवार्ड थे, उसको कुछ भी चीज कम मेहनत के मिल जाती थी, जिस वजह से हिबिकी की लाइफ मेरे जैसे चल रही थी बोरिंग। तभी उसको गॉडेस समन कर लेती है। हिबिकी बोलती है अब तुम कौन हो मैडम? गॉडेस बोलती है मैं हूँ दूसरे वर्ल्ड की गॉडेस, जिस वर्ल्ड को मैं प्रोटेक्ट करती हूँ उसको इविल डीमन खत्म कर रहे हैं। मैं तुमको और एक और बंदे को हीरो बना के वहां भेजना चाहती हूँ ह्यूमन को प्रोटेक्ट करने के लिए, मैं तुम्हें बहुत ओवर पावर स्किल भी दूंगी। हिबिकी बोलती है मैडम तुम किसी और को ढूंढ लो, मैं तो जा रही हूँ घर, मेरी लाइफ बहुत सही चल रही है। गॉडेस भी मजे लेते हुए बोलती है ज्यादा पापा की परी मत बनो, मुझे पता है तुमको एडवेंचर चाहिए, बैटल फील्ड में कोई तुम्हारा कंधा बन के चले। हिबिकी बोलती है वो तो है। गॉडेस बोलती है लड़की बाल्टी में उतर गई और बोलती है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा ओवर पावर दूंगी, तुम्हें देख के सब लोग तुम्हारे प्यार में गिर जाएं। हिबिकी मन ही मन बोलती है वो तो अभी भी गिरते हैं। और गॉडेस उसको एक व्हाइट कपड़ा देती है जो एक ट्रेजर था।
फिर सीन लीमिया किंगडम के किंग पर आता है, जहां उसको एक आदमी बताता है गॉडेस हीरो को भेजने वाली है। किंग बोलता है अब हमें डीमन से डरने की और जरूरत नहीं है। हिबिकी लीमिया में समन होती है, सभी लोग हिबिकी की जय जयकार करने लगते हैं। गॉडेस बोलती है मैंने तुम्हें हीरो दे दिया, अब मेरा काम खत्म, तुम अपना देख लो, इसके साथ क्या करना है। हिबिकी बोलती है ये क्या बात हुई और क्या ये सच में दूसरा वर्ल्ड है? मोकोटो बोलता है लेकिन तुमने तो मेरे को वेस्टलैंड में फेंक दिया था जहाँ कोई भी मुझसे मिलने नहीं आया, ये भेदभाव मेरे साथ ही क्यों? भाई क्योंकि तेरी शकल गॉडेस को पसंद नहीं आई थी, सिंपल सी बात है। हिबिकी को लीमिया आए कुछ दिन हो गए थे। लीमिया जापान के जैसा ही था, डीमन को वेस्टलैंड में कैप्चर कर लिया था, लेकिन उन लोगों ने अपनी टेरिटरी इंक्रीज कर ली थी। एक बहुत पावरफुल किंगडम निपट गया था उनसे लड़ते लड़ते। अब लीमिया और ग्रेटोनिया किंगडम बस थे जो डीमन से फाइट कर रहे थे। हिबिकी ने बाकी लोगों को बताया था कि ग्रेटोनिया के पास भी एक हीरो आने वाला है। हिबिकी के हिसाब से दोनों किंगडम की ज्यादा नहीं बनती थी। हिबिकी सोच रही थी वॉर खत्म होने के बाद सभी डीमन के मरने के बाद मैं क्या करूंगी। बहन तुमको लड़कों का हुतिया काटना अच्छा लगता है तो तुम वही करो। गॉडेस से जो हिबिकी को ट्रेजर मिला था उसके अंदर एक वुल्फ स्पिरिट थी। हिबिकी को अब अपनी पार्टी में मेंबर भी चाहिए थे, जिसके लिए वो कल मर्सनरी गिल्ड जाने वाली थी। सभी मर्सनरी हिबिकी को देख के लार टपका रहे थे। वहां नवाल नाम की लड़की बोलती है इस हीरो ने तो अभी तक अपना खाता भी नहीं खोला, इससे तो ब्लड की स्मेल ही नहीं आ रही, मुझे तो सिर्फ डीमन और मॉन्स्टर को मारना है, और वहां से जाने लगती है। उसके पास वुडी नाम का मेज आता है, वो दोनों एक दूसरे को जानते थे। तभी वहां हिबिकी आती है और बोलती है मुझे तुमसे स्वॉर्ड चलाना सीखना है, तुम यहाँ सबसे स्ट्रांग हो, क्या तुम मेरी पार्टी में आना चाहोगी? मैं ऐसे किसी को ढूंढ रही हूँ जो बैटल में मेरा साथ दे। नवाल बोलती है मैं तुम्हारे जैसे नल्ले की पार्टी ज्वाइन क्यों करूँ जिसको स्वॉर्ड चलाना भी नहीं आता। हिबिकी बोलती है मुझे पता है तुमको मॉन्स्टर और डीमन को मारना पसंद है, मैं तुम्हें फ्रंट लाइन में फाइट करने को दूंगी, अगर अभी भी मेरी बात नहीं मानोगी तो लीमिया किंगडम में तुम्हारा जीना मुश्किल हो सकता है। फिर नवाल पार्टी ज्वाइन कर लेती है। दूर से एक लड़का हिबिकी के प्यार में गिर गया था और वो भी पार्टी ज्वाइन कर लेता है। माकोटो बोलता है मुझे भी एक ड्रैगन मिली जो हिस्टोरिकल ड्रामा की एडिक्टेड है। फिर हिबिकी की पार्टी एक प्रीस्टेस को लेने आई थी, लेकिन कुछ मॉन्स्टर ने उस पर अटैक कर दिया था। वो लोग दूर से देखते हैं वो तो कोबाल्ट मॉन्स्टर हैं जो माना कंज्यूम करके स्ट्रांग होते हैं। उनमें से एक बोलता है ये दिखने में वीक हैं लेकिन है नहीं। नवाल भी हिबिकी से बोलती है ये पहली बार होगा जब तुम मॉन्स्टर को मारने वाली हो। वहाँ चार कोबोल्ट हैं, सब लोग का एक एक, किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ना, नहीं तो वो अपने बंदे बुला लेंगे। वुडी बोलता है प्रीस्टेस अपने बैरियर की वजह से सेफ रहेगी जब तक हम कोबोल्ट को मार देंगे। फिर नवाल अपने कोबोल्ट को मारती है, बाकी लोग भी ऐसा ही करते हैं। हिबिकी का कोबोल्ट मरा नहीं था, वो उसको मारने वाली थी, तभी कोबोल्ट बोलता है मुझे जाने दो, जिससे हिबिकी थोड़ा हेजिटेट करने लगती है। वो कोबोल्ट अपने बंदे बुला लेता है, सभी कोबोल्ट हमला कर देते हैं। प्रीस्टेस का बैरियर भी टूटने लगा था। हिबिकी बोलती है ये सब मेरी वजह से हो रहा है क्योंकि मैं हेजिटेट कर रही थी। फिर हिबिकी बहुत ही बेरहम तरीके से सभी कोबोल्ट को मारती है।
और लास्ट में रोने लगती है। नवाल बोलती है, फ़र्स्ट टाइम के हिसाब से ये अच्छा था, देखो अब तुम्हारा खाता भी खुल गया। वो प्रीस्टेस उसकी जान बचाने के लिए थैंक्स बोलती है और अपना नाम चिया बताती है और बोलती है, मैं तुम्हारी पार्टी ज्वाइन करना चाहती हूँ। ये सुन के सब लोग शौक होते हैं और बोलते हैं, ऐसा करने से तुम्हारे लोग और लीमिया के लोगों के रिश्ते में प्रॉब्लम आ सकती है। ये सुन के चिया अपने बाल काटती है और बोलती है, ये बाल देख के मेरे लोगों को लगेगा कि मेरे साथ लीमिया में कुछ हो गया। और बोलती है, वैसे भी ये बाल प्रिंसेस में सूट करते हैं, बैटल फ़ील्ड में ये मेरे रास्ते में ही आते। हिबिकी और नवाल बोलती है, ऐसा है तो हम भी अपने बाल काट लेते हैं। चिया ऐसा करने से उनको रोकती है। हिबिकी बोलती है, तुम भी पावरफुल हो, तुम्हारे बैरियर भी बहुत स्ट्रांग है, क्या तुम मुझे हीलिंग मैजिक सिखाओगी? फिर उन लोगों की पार्टी बन जाती है जिसने बहुत सारे डीमन को मारा और कभी हार का स्वाद नहीं चखा, सिर्फ़ उस दिन तक जिस दिन हमारा सामना the black spider of disaster से नहीं हुआ। ये स्पाइडर अपनी मियो है। नवाल बोलती है, ये अपने रास्ते में आने वाले सभी चीजों को खा जाती है। इसको देख के सब लोग अपना रास्ता बदल लेते हैं या इसके जाने का इंतज़ार करते हैं। मियो उन लोगों पर अटैक कर देती है। नवाल मियो पर अटैक तो करती है लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं था। मियो के ऊपर मैजिकल फिजिकल कोई भी अटैक काम नहीं कर रहे थे। लेकिन जैसे तैसे करके मियो का एक पैर वो लोग काट के बहुत खुश होते हैं, लेकिन वो पैर अपने आप रिजनरेट हो जाता है। मियो हिबिकी पर अटैक करती है, नवाल हिबिकी को बचा लेती है लेकिन खुद की कब्र खोद लेती है। लेकिन हिबिकी वुल्फ स्पिरिट जिसका नाम हॉर्न है उसकी हेल्प से नवाल को बचा लेती है और चिया को हील करने को बोलती है, लेकिन मियो उन सब पर अटैक कर देती है। ये देख के हिबिकी पागल होके मियो पर अटैक करती है और बड़ी मुश्किल से मियो की एक आंख डैमेज कर देती है, लेकिन इस सब में हिबिकी को भी लग चुकी थी। उसको लग रहा था अब वो यहाँ मरने वाली है। जब उसकी आंख खुलती है उसके सामने हॉर्न था। मुझे तो समझ नहीं आ रहा इस वुल्फ का नाम हॉर्न क्यों है जब इसकी हॉर्न ही नहीं है। उसकी पार्टी टूटी फूटी थी लेकिन ज़िंदा थी। हिबिकी बोलती है, मैंने सब कुछ उस फाइट में लगा दिया तब भी हार गई, लेकिन ब्लैक स्पाइडर मैं ही नेक्स्ट टाइम जीतूँगी। सीन फिर से पास्ट में जाता है। हिबिकी के समन होने के पहले टोमो के एक मॉडल है जिसको उसकी क्लासमेट बुली कर रहे थे। उसको लड़कियाँ बचाने आती हैं। टोमो की बेइज्जती के मारे वहाँ से भाग जाता है और घर में बंद होकर गेम खेलता है और बोलता है, मैं गेम में भी लूजर हूँ। उसके पास isekai नॉवल थी जहाँ मेन कैरेक्टर के पास ओवर पावर स्किल थी। टोमोकी बोलता है, काश मैं भी ओवर पावर स्किल के साथ किसी दूसरे वर्ल्ड में चला जाता तो वहाँ सब कुछ अलग होता। फिर गॉडेस टोमोकी को समन कर लेती है और वही बोलती है, मैं हूँ दूसरे वर्ल्ड की गॉड, मेरे वर्ल्ड में मॉन्स्टर ने अटैक कर दिया है, तुम हीरो बन के वहाँ जाओ और सबको खत्म कर दो और मेरे वर्ल्ड को बचा लो। और बोलता है, डरने की बात नहीं है, वहाँ एक और हीरो है जो तुम्हारी हेल्प करेगी और मैं तुम्हें सुपर ह्यूमन पावर भी दूँगी। टोमोकी बोलता है, कौन सी पावर दोगी, जरा डिटेल में एक्सप्लेन तो करो। गॉडेस बताती है, ऐसी बॉडी जो मॉन्स्टर से टफ हो, मैजिकल पावर जो डीमन को खत्म कर दे, मैजिकल आई जिससे सब तुम्हारे प्यार में गिर जाएं। टोमोकी बोलता है, बस इतना ही।
गॉडेस बोलती है, ऐसी ही बात है तो मैं तुम्हें नाइट में इमॉर्टल होने की पावर देती हूँ, जो सिर्फ़ रात में मून होने पर ही काम आएगी। टोमोकी बोलता है, ये तो बहुत ओवर पावर स्किल है, लेकिन क्या तुम मेरे फेस चेंज कर सकती हो? गॉडेस बोलती है, क्यों नहीं? और उसको चेंज कर देती है और ग्रेटोनिया किंगडम में भेज देती है। वहाँ उसको एक लड़की मिलने आती है, जिसका नाम लिली है, जो ग्रेटोनिया की सेकंड प्रिंसेस है, जो बोलती है, तुम हीरो हो, ये बात करने की अच्छी प्लेस नहीं है, हम कहीं और चलते हैं। बाहर उनको रॉयल गार्ड मिलती है, जो किंगडम की सबसे पावरफुल नाइट है, जिसका नाम गिनेबिया है। टोमोकी ने पहली बार फीमेल नाइट देखी थी, जिसको देख के वो बहुत एक्साइटेड हो जाता है। गिनेबिया बोलती है, हीरो हो तो क्या हुआ, थोड़ा दूर से तो बात करो। टोमोकी सॉरी बोलता है, उसकी मैजिक आई एक्टिवेट हो जाती है, जिससे गिनेबिया उसके प्यार में गिर जाती है। लिली ये देख के थोड़ा परेशान होती है और बोलती है, चलो हम पता करते हैं तुम्हारी लेवल क्या है और तुम कौन कौन से वेपन यूज़ कर सकते हो। लिली को उसका साइंटिस्ट बताता है, हीरो के पास मैजिकल आई है, जो किसी को भी हीरो के प्यार में गिरा सकती है। लिली बोलती है, तुम ऐसा कुछ बनाओ जिससे रॉयल फैमिली के लोगों पर मैजिकल आई का असर ना हो और मुझे हीरो उतना मासूम नहीं लगता जितना वो दिखता है। टोमोकी सभी टेस्ट देने के बाद थक चुका था। उसके पास लिली आती है, जिसके साथ एक एल्केमिस्ट लड़की भी थी, जिसका नाम युकी नास्टू है, जो टोमोकी से मिलने आई है। युकी नास्टू बोलती है, मैं एल्केमिस्ट हूँ, लेकिन मैं गोलम बनाती हूँ और उनको कंट्रोल करती हूँ। टोमोकी फिर से एक्साइटेड होता है और उसकी मैजिक आई एक्टिवेट हो जाती है, जिससे युकी नास्टू उसके प्यार में गिर जाती है और बोलती है, तुम आज रात मेरे रूम में आना, मेरे को तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। लिली युकी नात्सु को बाद में आने को बोलती है। टोमोकी अपने मैजिकल आई के बारे में सोच रहा था, उसको एक ड्रैगन देखता है, वो उसके पास जाता है। वहाँ एक लड़की थी जिसका नाम मोरा है, जो ड्रैगन समनर है। टोमोकी बताता है, मैं ग्रोटोनिया का नया हीरो हूँ। मोरा बोलती है, मैं दिखती छोटी हूँ, लेकिन मैं किंगडम की बेस्ट समनर हूँ। टोमोकी बोलता है, तुम अपनी फैमिली के साथ यहाँ रहती हो। मोरा बोलती है, मेरे विलेज को डीमन ने डिस्ट्रॉय कर दिया, तब प्रिंसेस लिली मुझे यहाँ लेके आई। टोमोकी सॉरी बोलता है, उसकी मैजिक आई फिर से एक्टिवेट हो जाती है, जिससे मोरा बोलती है, ऐसा ही है तो तुम मुझसे शादी कर लो, सॉरी सॉरी सॉरी, मेरे फ्रेंड बन जाओ। फिर टोमोकी लिली को बताता है, मैं गिनेबिया, युकी नात्सु और मोरा के साथ पार्टी बना रहा हूँ। लिली बोलती है, ये तो सही है, वो तीनों तुमको पसंद भी करती हैं। टोमोकी अपनी मैजिक आई से परेशान था, उसको लग रहा था ये सब मैजिक आई की वजह से हो रहा है। लिली बोलती है, ये तो अभी तक मैजिक आई को कंट्रोल ही नहीं कर सकता। टोमोकी लिली से पूछता है, तुमने पहली बार मुझे देख के मेरे बारे में क्या सोचा था? लिली बोलती है, मैंने सोचा था यही वो बंदा है जो डीमन को मार के हमें बचाएगा। और बोलती है, तुम्हारे जैसे को तो सभी पसंद करते हैं, मैं भी, तुम परफेक्ट हीरो जो हो। टोमोकी बोलता है, अगर मैं परफेक्ट हीरो बन जाऊं तो मुझे मैजिक आई से फर्क नहीं पड़ेगा। लिली और टोमोकी किस करते हैं, फिर डाटा ट्रांसफर करते हैं। लिली बोलती है, मैं डीमन को खत्म करने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ और मैं ये सब अपनी मम्मी के लिए कर रही हूँ, जो उस फालतू गॉडेस की मरते दम तक पूजा करती थी। मकोटो बोलता है, मुझे भी ब्लैक स्पाइडर उर्फ मियो ने किस किया था। जब मकोटो सभी को बाय बोल के रोज गार्ड अकेडमी जा रहा था, तब दोनों हीरो बैटलफील्ड में फाइट कर रहे थे। सीन टोमोकी पर आता है, जो एक फील्ड से अभी अभी आया था। लिली बोलती है, हम लोग अगली बार फोर्ट स्टेला ले लेंगे। टोमोकी बोलता है, हम अगली बार लीमिया के हीरो के साथ मिलके फोर्ट स्टेला पर अटैक करने वाले हैं। लिली बोलती है, तुम्हें उस हीरो पे बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है, वैसे मैंने सुना है वो बहुत हॉट है। टोमोकी बोलता है, मेरे लिए तुम चारों काफी हो। सीन हिबिकी के पार्टी पर आता है जो फोर्ट स्टेला को दूर से देख रहे थे, जैसे तुम अपनी क्रश को दूर से देखते हो वैसे ही। हिबिकी और उसकी पार्टी रेस्ट एरिया में आए थे जहां टोमोकी पार्टी देने वाला था। नवाल बोलती है, गिटोनिया का हीरो सबको स्पीच देने वाला है और गॉडेस की ब्लेसिंग के लिए प्रे करेगा। अगर बैटल फील्ड में हमें डीमन या डेमी ह्यूमन मिल गए तो गॉडेस की ब्लेसिंग हमारे बहुत काम आएगी। वैसे भी स्टेला तक जाने का रूट सेफ है। मुझे लग रहा है तुम हीरो को लेके थोड़ी सस्पिशियस हो। हिबिकी बोलती हाँ वो मेरी दुनिया से है और हम दोनों एक ही एज के हैं। फिर पार्टी स्टार्ट होती है जहां हिबिकी लिली को अच्छे से ग्रीट करती है। लिली बोलती है अटैक पहले जैसा ही होगा, उसमें कोई चेंज नहीं है। हमें आयोन किंगडम से हेल्प मिल रही है जो थोड़ी कम है, उसका रीजन भी तुम्हारी पार्टी से है। क्यों, मैंने सही कहा ना? हिबिकी बताती है चिया की हमारी पार्टी ज्वाइन होने की वजह से लीमिया के रिश्ते उनसे थोड़े खराब हो गए हैं। लिली बोलती है हम पांच गुना ज्यादा पावरफुल हैं डीमन आर्मी से और हमें गॉडेस की ब्लेसिंग भी मिलने वाली है। टोमोकी बोलता है हम रात में फाइट करेंगे। हिबिकी बोलती है क्यों, तेरे को दिन में नहीं दिखता क्या? टोमोकी बोलता है हम लोग रात में फाइट करते हैं तो अच्छा है क्योंकि उससे हमें गॉडेस की ब्लेसिंग की वजह से ताकत मिलेगी और डीमन की पावर कम हो जाएगी। तुम्हारी पार्टी के पास कुछ बताने को है कि नहीं? हिबिकी बोलती है लेकिन मेरी पार्टी को रात में फाइट करने की आदत नहीं है। और बोलता है टोमोकी तुम जापान में कहाँ से हो? हम पहले कभी मिल चुके हैं, तुम बहुत जाने पहचाने लग रहे हो मुझे तो। हाँ यार टोमोकी नाम का तो एक मॉडल था जो मेरे दोस्त का क्रश था। टोमोकी गुस्सा होता है और बोलता है हम दोनों का नाम सेम है और कुछ नहीं, हम दोनों अलग अलग हैं। हिबिकी बोलती है सॉरी मैंने तुम्हें गुस्सा दिला दिया। टोमोकी बोलता है ऐसा ही है तो जरा बताना तुम्हारी लेवल क्या है। हिबिकी बोलती है फोर थर्टी। टोमोकी बोलता है बच्ची मेरी तो छह सौ पाँच है, तुम मुझे कोई सोल्जर नहीं अपना साथी समझ के बात करो, समझ में आया? और मैं से पोलाइटली बात करते नहीं आता, अब मैं तुमसे कैजुअली बात करूंगा। हिबिकी बोलती है अभी तक ये पोलाइटली बात कर रहा था तो उसका कैजुअल बात करने का तरीका क्या होगा। फिर हिबिकी चांद को देख रही थी, वहां नवाल आती है और बोलती है मेरी बेटी को नींद नहीं आ रही, मैं लोरी सुनाऊं क्या तुम्हें? हिबिकी बोलती है मैं तो कल के वॉर के बारे में सोच रही थी। नवाल बोलती है मैं जानना चाहती हूँ तुम अपने वर्ल्ड में कैसी थी और इस वर्ल्ड में क्यों आई। हिबिकी बोलती है मैं चांदी की चम्मच लेके पैदा हुई थी, मुझे बहुत कम मेहनत से सब कुछ मिल जाता था जिससे मैं बोर हो गई थी। फिर गॉडेस ने मुझे इस वर्ल्ड में हीरो बना के भेजा, लेकिन यहाँ आके मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे तुम्हारी जैसी जो दोस्त मिली है जो बैटल फील्ड में मेरे साथ देगी। नवाल बोलती है तुम वही छोटी लड़की हो जो कोबोल्ड को देख के रो रही थी, देखो तुम कितनी बड़ी हो गई और बड़ी बड़ी बातें कर रही हो। हिबिकी बोलती है चलो सोते हैं, कल बैटल के लिए रेडी भी होना है। दूसरे दिन टोमोकी सभी को बोल रहा था हाउ द जोश, सभी बोलते हाई सर, और गॉडेस से प्रोटेक्शन ब्लेसिंग मांगता है जिससे वो सभी डीमन को खत्म कर दें। वो लोग स्टेला के पास जा रहे थे।
नवाल बोलती है ये रास्ता सेफ है। वुडी बोलता है यहाँ मेरे बहुत से साथी मारे गए हैं, हमें सतर्क रहना चाहिए। एक डीमन अपनी जनरल रोना को बताता है दोनों किंगडम साथ में मिलकर अटैक कर रहे हैं और उनके पास गॉडेस की प्रोटेक्शन भी है। रोना बोलती है मैं भी बैटल करने वाली हूँ, ईओ को खबर कर दो। ह्यूमन डीमन पर अटैक कर देते हैं। टोमोकी बोलता है डरने की कोई बात नहीं है, गॉडेस की ब्लेसिंग हमारे साथ जो है। हिबिकी बोलती है फोर्ट स्टेला के इतने पास कोई नहीं आया, ये डीमन भी बहुत कमजोर हैं। वुडी चिया एक बैरियर लगाओ। रोना को डीमन बताता है वो सब लोग रेंज के अंदर आ गए हैं। रोना मैजिकल सर्कल एक्टिवेट करती है जिसके अंदर सभी लोग थे। तभी उनके नीचे की जमीन टूट जाती है और सभी लोग गिरने लगते हैं। वुडी अपनी पार्टी को बचा लेता है। टोमोकी बोलती है ये सब डीमन की चाल थी। रोना आइस से टोमोकी पर अटैक करती है जिसको टोमोकी अपने डिवाइन वेपन से ब्लॉक कर देता है। इससे रोना का इंटरेस्ट टोमोकी से चला जाता है। टोमोकी को याद आता है उसकी एक पार्टी भी है जो शायद मर चुकी है। तभी युकी नात्सु बोलती है बड़ी जल्दी याद आ गया मेरे बारे में तुम्हें, हमारे पास तुम्हारे जैसे गॉडेस की डिवाइन शूज नहीं है। वो तीनों एक दूसरे से लड़ रही थी कि तुम ज्यादा मोटी हो मैं नहीं। टोमोकी बोलता है मोरा ड्रैगन को समन करो, हम अटैक करने वाले हैं। टोमोकी ड्रैगन से रोना पर फायर से अटैक करता है जिससे रोना बोलती है जैसा सुना था वैसे ही तुम्हारी फायर पावर है, लेकिन तब भी तुम ये फोर्ट स्टेला मेरे से नहीं ले सकते। टोमोकी गिनेबिया को लेके अटैक करने जाता है। तभी उसके सामने चार हाथों वाला डीमन आता है जो बहुत पावरफुल दिख रहा था। तब भी टोमोकी उस पर अटैक करता है, बोलता है मुझे तुम्हारी बॉस से फाइट करनी है, तुमसे नहीं, हटो यहाँ से। उस डीमन का नाम ईओ है जो बोलता है अपने आप को अच्छे से इंट्रोड्यूस तो करो ह्यूमन हीरो। टोमोकी फिर से अटैक करता है और ईओ का एक हाथ काट देता है और बोलता है इंट्रोडक्शन में क्या ही रखा है, और वैसे भी तुम मेरे से अकेले तो फाइट करने वाले नहीं हो। तभी वहाँ हिबिकी की एंट्री होती है जो ईओ को मारते हुए बोलती है मैं हूँ लीमिया किंगडम की hero Hibiki, nice to meet you. मेरा ये दोस्त थोड़ा दिमाग से पैदल है, बताओ तुम कौन हो? मैं हूँ ईओ, डीमन आर्मी का थर्ड कमांडर, और अपना हाथ रिजनरेट करता है और बोलता है मैं दो हीरो से फाइट कर रहा हूँ, मेरे पास भी कुछ पैतरे हैं। और रिंग को देख के कुछ मंत्र पढ़ता है जिससे रिंग तो गायब हो जाती है। फिर वहाँ एक फोर्स फील्ड आती है जिससे टोमोकी और हिबिकी कमजोर होके घुटने पर आ जाते हैं। ईओ बोलता है मैंने कुछ एरिया से गॉडेस की पावर को इरेज कर दिया है जिससे तुमको गॉडेस की ब्लेसिंग नहीं मिल रही। टोमोकी को गॉडेस की बात याद आती है कि तुम रात में बस इमॉर्टल हो, लेकिन अब तो गॉडेस की ब्लेसिंग नहीं है, अब मैं मर सकता हूँ। इससे टोमोकी की फट जाती है। टोमोकी गिनेबिया से बोलता है हम यहाँ से अपने सोल्जर को लेके चलते हैं, बिना ब्लेसिंग के हमें मरना थोड़ी ना है, हम बाद में आके भी फोर्ट स्टेला ले सकते हैं। और वो हिबिको को भी चलने को बोलता है। हिबिकी मरे हुए सोल्जर को याद करती है और बोलती है हीरो का काम भागने का नहीं होता, बुरे लोगों को मारने का होता है। मैं तो यहाँ रुक के फाइट करूंगी और मैं अकेले नहीं हूँ, मेरे दोस्त भी मेरे साथ हैं। ईओ बोलता है एक हीरो तो भाग गया, देखते हैं तुम क्या कर सकती हो।
गॉडेस देख रही थी दो हीरो को पावर देने के बाद भी वो डीमन को नहीं मार पाए और यहाँ से भाग रहे हैं। तभी उसको मकोटो की लोकेशन मिलती है। हिबिकी की पार्टी को ईओ से फाइट करते करते सुबह हो गई थी। ईओ तो फिट एंड फाइन था, लेकिन हिबिकी की पार्टी के लगे पड़े थे। हिबिकी बहुत कोशिश करती है ईओ को मारने की, लेकिन वो उससे पिट बस रही थी। वो ईओ को नहीं हरा सकती थी। रोना सोफिया से पूछती है वहाँ सब ठीक है? सोफिया बोलती हाँ। तभी वहाँ गॉडेस किसी को समन करती है जिसकी लाइट सब लोग देखते हैं। हिबिकी बोलती है गॉडेस की हेल्प जल्दी आने वाली है, डट के सामना करो। गॉडेस ने मकोटो को समन किया था। सोफिया उस पर अटैक कर देती है। सीन हिबिकी की पार्टी पर आता है, जहां नवाल वुडी से बोलती है मुझे वो डिवाइस दो, हिबिकी और बाकी तुम सब लीमिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, मैं तुम सबको बचाना चाहती हूँ। वुडी थोड़ा हेजिटेट कर रहा था। नवाल वैडा से हिबिकी को प्रोटेक्ट करने को बोलती है और खुद वुडी के पास जाके अपनी तलवार में मैजिक कंबाइन कराती है और उससे वो डिवाइस ले लेती है और उसको यूज करती है, जिससे उसकी नेक में रोज का साइन बन जाता है, जिससे उसको बहुत पावर मिलती है, जिसको देख के चिया बहुत हैप्पी थी, लेकिन वुडी नहीं था। फिर नवाल हिबिकी और वैडा की हेल्प करती है और ईओ पर अटैक करके उसको डैमेज कर देती है, जिसको देख के सब लोग शॉक होते हैं। हिबिकी बोलती है ये पावर तुम्हारे पास कहाँ से आई? नवाल बोलती है बात कम करो और मेरी हेल्प करो। वर्डा भी नवाल की नेक पर रोज का साइन देख के बहुत शौक और परेशान होता है। फिर नवाल ईओ पर अटैक करके उसके एक हाथ को काट देती है, जिसको देख के ईओ बोलता है मुझे पता नहीं था ह्यूमन के पास ऐसा मैजिक भी होगा जो मुझे डैमेज कर पाए। नवाल बोलती है तब भी मैं एक डीमन कमांडर को नहीं मार पाई। ईओ बोलता है सभी कमांडर में मैं सबसे स्ट्रांग हूँ। नवाल बोलती है तो बड़ी अच्छी बात है, तुम्हें मारने के बाद डीमन आर्मी का बहुत लॉस होगा और उस पर अटैक कर देती है। वर्डा ईओ का अटैक ब्लॉक करता है। ईओ हिबिकी को मारता है, लेकिन नवाल ईओ के नेक में अटैक करके उसको घायल कर देती है। इसके बाद ईओ बोलता है मुझे लगा नहीं था कोई ह्यूमन मुझे मेरी फुल पावर यूज करने के लिए मजबूर कर देगा। ये देख के हिबिकी बोलती है अभी तक वो अपनी हाफ पावर से लड़ रहा था। ये देख के नवाल वुडी को आवाज लगाती है। वुडी अपने मैजिक से वैडा और हिबिकी को अपने पास बुला लेता है और चिया से यहाँ से चलने को बोलता है। हिबिकी बोलती है लेकिन नवाल तो आई ही नहीं, हमें उसको लेने जाना होगा। नवाल हिबिकी को देख के स्माइल करती है। वार्डा बताता है नवाल ने रोज साइन का यूज किया है जिससे उसको बहुत पावर तो मिली, लेकिन उसका सोर्स उसकी लाइफ है, अब वो मरने वाली है। सीन नवाल पर आता है जिसकी बॉडी रेड हो रही थी। ईओ बोलता है तुम अब फाइट करने के लायक नहीं हो, मैं जा रहा हूँ उस हीरो के पीछे। नवाल बोलती है पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, मैंने अपनी पूरी लाइफ तो यूज ही नहीं की, मेरे को ऐसे फ्रेंड मिले जो मेरी फैमिली की तरह थे, मैं तो सिर्फ बैटलफील्ड में फाइट करना जानती थी और फाइट करते करते ही मरना चाहती हूँ। ईओ उसको पंच मारता है, नवाल उसके पंच में बैठ जाती है और अपनी फुल पावर का यूज करके ईओ को जला देती है और वहाँ बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है जिसको हिबिकी भी सुनती है और रोने लगती है। सीन टोमोकी पर आता है जो लिली से बोलता है मुझे उन लोगों के साथ फाइट करनी चाहिए थी, भाग के यहाँ नहीं आना चाहिए था। लिली बोलती है तुम जिंदा रहोगे तभी तो ग्रेटोनिया को डीमन से बचाओगे। टोमोकी बोलता है ये तो सही है, लेकिन अब मैं इतना स्ट्रांग बनूंगा कि बिना गॉडेस की ब्लेसिंग के भी मैं सबको हरा दूं। सीन फोर्ट स्टेला पर आता है जहां रोना बोलती है अब जल्दी उठ भी जाओ ईओ, हाँ ईओ अभी तक जिंदा है, मरा नहीं है, लेकिन बहुत घायल था। रोना बताती है सोफिया मारी गई, गॉडेस ने पता नहीं किस मॉन्स्टर को समन कर दिया था जिसने ये सब कर दिया। सीन मकोटो पर आता है जहाँ मियो उसको हील कर रही थी। सिन बोलती है मियो ऐसे करने से तुम मर सकती हो। मियो बोलती है मैं मास्टर की जान बचाने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ। मकोटो बोलता है ऐसे ही दोनों हीरो की बैटल खत्म हुई और मुझे इन दोनों ने मरने से बचा लिया। सीन प्रेजेंट पर आता है जहाँ मकोटो उबासी ले रहा था और वो रोस्ट गार्ड अकेडमी आ गया था। सीन मियो और सिन पर आता है जो बोलते हैं चांद की रोशनी कितनी अच्छी है। मियो बोलती है लेकिन मुझे तो मास्टर की आवाज सुननी है। सिन बोलती है तुमको अपनी कुकिंग से मास्टर को सरप्राइज देना है, वैसे तुम जा कहाँ रही हो? मियो बोलती है मैं कुरान जा रही हूँ, वहाँ ही जापानीज डिश जैसा कुछ बनता है और वैसे भी सिन तुम तो कुछ इन्वेस्टिगेशन करने जा रही हो ना। सिन बोलती हाँ मैं वहाँ जा रही हूँ जहाँ सोफिया द ड्रैगन स्लेयर की फाइट हुई थी, जहाँ अब एक बहुत बड़ी लेक बन चुकी है और ये सब कैसे हुआ मुझे ये पता करना है। मियो बोलती हम दोनों कुछ टाइम के लिए अकेले रहने वाले हैं। सिन बोलती है सीकी ने बताया था वो लोग रोस्ट गार्ड पहुंच गए हैं, वहां सेटल होने के बाद वो लोग डेमी प्लेन आ जाएंगे। सीन मकोटो और सीकी पर आता है जो रोस्ट गार्ड आ गए थे और वहां घूम रहे थे। उनको देखता है लड़कों का एक ग्रुप एक लड़की को परेशान कर रहा है। मकोटो बोलता है ह्यूमन ही ह्यूमन को परेशान करते हैं और उसको लाना की याद आती है और बोलता है वो लड़की बहुत डरी हुई है। वो लड़की वहां से जाने लगती है तो दूसरा लड़का उसको धक्का दे देता है। मकोटो को ये देख के अच्छा नहीं लगता, वो लिख के बोलता है उस लड़की को छोड़ दो, लेकिन मकोटो का यहाँ पोपट हो जाता है क्योंकि वो लड़के मकोटो को देख ही नहीं रहे थे। मकोटो सीकी से हेल्प मांगता है। सीकी बोलता है तुम इस लड़की को जाने दो। वो लोग बोलते हैं बताओ ये दोनों बेवकूफ और इडियट हमको ऑर्डर दे रहे हैं, तुम देख नहीं सकते हम लोग रोस्ट गार्ड अकेडमी के स्टूडेंट हैं। मकोटो बोलते हैं अच्छा है मियो और सिन यहाँ नहीं है, इन लोगों ने मेरी बेइज्जती करी है, अगर वो दोनों यहाँ होते वो लोग इन लोगों को टपका देते, लेकिन सीकी ऐसा नहीं है। लेकिन सीकी मकोटो के अरमानों पर पानी फेर देता है और गुस्से से बोलता है मास्टर इन लोगों ने मेरी इंसल्ट की तो की, लेकिन आपकी इंसल्ट कैसी की, मैं इन सबको टपका दूं। मकोटो बोलता है कूल सीकी कूल, हम लोगों को इनको मारना नहीं है। सीकी बोलता है फिर मैं इन लोगों को पॉइजन दे दूं। मकोटो बोलता है बैगन के पकौड़े, हमें बात करके मामला हैंडल करना चाहिए। सीकी उन लड़कों से बोलता है मैं अच्छे से बोल रहा हूँ चले जाओ नहीं तो मारे जाओगे। मकोटो बोलता है ये तो और उनको प्रवोक कर रहा है। वो सब विंड मैजिक का यूज करके उड़ने लगते हैं। मकोटो बोलता है मैं भी विंड मैजिक अच्छे से यूज नहीं कर सकता, लेकिन ये लोग इतने नीचे क्यों उड़ रहे हैं? और उनसे बोलता है तुम हम दोनों पर अटैक नहीं करने वाले क्या? सीकी बोलता है मास्टर आप तो खुद उन लोगों को प्रवोक कर रहे हो और मेरे को ज्ञान दे रहे थे, ये भी सही है। और अपने मैजिक स्टिक निकाल के अर्थ मैजिक से उन सबको मारता है जिससे वो लड़की भी डर जाती है। मकोटो जाता है और बोलता है इतना भी नहीं करना था, और अर्थ मैजिक को डिसेबल कर देता है और बोलता है वो सब उड़ सकते हैं तो गिरने से नहीं मरने वाले। मकोटो उस लड़की को लिख के बोलता है तुम यहाँ से जा सकती हो, हम दोनों सब हैंडल कर लेंगे। वो लड़की एटीट्यूड से बोलती है मैंने कौन सी तुम्हारी हेल्प मांगी थी।
मकोटो भी सिग्मा मेल बनते हुए बोलता है, मैं कौन सा बोल रहा हूँ, तुम मेरी हेल्प को याद करो और मुझे थैंक्स बोलो। वो लड़की वहाँ से जाने लगती है और बोलती है, मैं गोटेट्सु रेस्टोरेंट में वेटरेस हूँ जो थोड़ा आगे है, जहाँ हॉट पॉट मिलता है, कभी वहाँ आना और चली जाती है। सिकी बोलता है, बताओ बिना थैंक्स बोले वो आपको चली गई, आपको उसकी हेल्प ही नहीं करनी थी। मकोटो बोलता है, कोई बिना किसी प्रॉफिट के किसी की हेल्प करेगा तो उसका यही रिएक्शन होगा ना। और बोलता है, लेकिन वो सब लड़के अभी तक नीचे क्यों नहीं आए, वो सब अभी तक हवा में ही थे। सिकी बोलता है, थोड़े टाइम के बाद उन लोगों का माना खत्म हो जाएगा और वो नीचे गिर के निपट जाएंगे। मकोटो बोलता है, ज्यादा ज्ञान नहीं दो और उनकी हेल्प करो। सिकी अपने विंड मैजिक से उनकी हेल्प तो करता है, लेकिन बहुत तेजी से उन सबको नीचे गिराता है और बहुत खुश होता है। वो सब मकोटो और सीकी से बोलते हैं, हम तुम सबको बाद में देख लेंगे और वहां से भाग जाते हैं। सीकी और मकोटो घूम रहे थे और मकोटो बोलता है, जल्दी से कोई होटल देखते हैं क्योंकि मुझे अकेडमी का एंट्रेंस एग्जाम भी तो देना है जो नेक्स्ट तीन दिन में है। सीकी बोलता है क्यों? मकोटो बोलता है हाँ हम तो तेरे लिए यहाँ लड़की देखने आए हैं ना। बड़ा बोल रहा है क्यों? अकेडमी में जाने के बाद ही तो सब मुझे जानेंगे और शॉप खोलने की परमिशन मिलेगी। सीकी बोलता है लेकिन आप यहाँ स्टूडेंट एग्जाम देने थोड़ी ना आए हो, आप तो यहाँ टीचर एग्जाम देने आए हो। मकोटो शौक होता है, बोलता है मैं टीचर एग्जाम देने आया हूँ। सीकी बोलता हाँ रेम्ब्रांट कंपनी के रिकमेंडेशन लेटर पे तो यही लिखा है। मकोटो गुस्सा होता है बोलता है पैट्रिक। सीन पैट्रिक पर आता है जो बोलता है अभी तक मकोटो रोड गार्ड पहुंच गया होगा। तभी मॉरिस कुछ डॉक्यूमेंट पढ़ रहा था और बोलता है अब मुझे छोटे लेटर नहीं दिखते, शायद मैं बुढ़ा हो चुका हूँ, बड़ा जल्दी याद आ गया दादाजी आपको। पैट्रिक बोलता है पागल जल्दी अपना चश्मा चेंज करो नहीं तो कोई बड़ी गड़बड़ नहीं कर देना तुम। मकोटो बोलता है अब तो चिड़िया चुग गई खेत, मतलब गलती तो मॉरिस ने कर दी। दूसरे दिन मकोटो सीकी टीचर एग्जाम देने अकेडमी आए थे, जहां मकोटो बोलता है अगर रेम्ब्रांट कंपनी का रिकमेंडेशन लेटर नहीं होता तो अब तक मैं यहाँ से छूमंतर हो चुका होता। वो लोग एग्जाम की बात करने एक टीचर के पास आए थे। वो बोलता है अच्छा तुम्हारे पास रेम्ब्रांट कंपनी का रिकमेंडेशन लेटर है। मकोटो बोलता है यहाँ क्या क्लरिकल की पोजीशन खाली है? वो आदमी बोलता है हाँ तेरे पापा छोड़ के गए थे ना, बताओ फिर से कोई आ गया, पोजीशन खाली है, वो पोजीशन खाली है। और मकोटो की बहुत बेइज्जती करता है जिससे सीकी को बहुत गुस्सा आता है और वो अपनी पावर से उस आदमी को पतलू बना देता है, जिससे वो आदमी बहुत डर गया था। मकोटो बोलता है कूल सीकी कूल, और उस आदमी को बोलता है ज्यादा कुछ नहीं हुआ। वो आदमी बोलता है अंधा हो गया है क्या, मैं पतलू बन गया हूँ, दिख नहीं रहा तेरे को। तभी वहाँ एक और लड़की आती है जो बोलती है मेरे एम्प्लॉय के लिए मैं आपसे सॉरी बोलती हूँ। सीकी बोलता है क्यों, तू इसकी लवर है, मेरे मास्टर ने तो पूछा था कि क्लरिकल की जॉब खाली है कि नहीं और इसने उनकी बहुत बेइज्जती कर दी। और सीकी और उस लड़की की तू तू मैमा हो जाती है। वो लड़की मकोटो का रिकमेंडेशन लेटर देखती है और बोलती है तुम अपना एग्जाम कैसे देना चाहते हो, रिटर्न या प्रैक्टिकल? तुम जनरल टैक्टिक के टीचर बनना चाहते हो तो तुम्हें प्रैक्टिकल एग्जाम ही देना चाहिए, और वैसे भी तुमको रेम्ब्रांट कंपनी ने रिकमेंड किया है इसलिए तुम में कुछ तो खास बात होगी। मकोटो बोलता है ये मुझे प्रोवोक कर रही है क्या? सीकी उस लड़की के पास जाता है और बोलता है मास्टर ये एग्जाम देंगे। वो लड़की वो शौक होती है, पूछती है पक्का यही देंगे ना? सीकी बोलता हाँ मास्टर प्रैक्टिकल एग्जाम देंगे, वो भी सबसे डिफिकल्ट वाला जो बहुत कम लोग पास करते हैं। मकोटो बोलता है एग्जाम मैं देने वाला हूँ, जरा मेरे से भी तो पूछ लो। फिर एक टीचर सभी एग्जाम देने वालों को बताता है कि एग्जाम तीन दिन चलेगा, जहां तुमको टेस्टिंग एरिया में छोड़ दिया जाएगा, जहां तुम्हें अपना एग्जाम देना है। ये गोल्डन पंख एग्जाम कंप्लीट होने के बाद यूज करना और एग्जाम से ड्रॉप आउट होना है तो ये बैल को यूज करना। तुमको वेपन हम देंगे, लेकिन अपना खाना पीना का तुम्हें खुद देखना होगा और वहाँ मॉन्स्टर भी हैं, याद रखना। तुमको अपने एग्जाम में रेड, येलो और ब्लू इनमें से कोई तीन बॉल तीन दिन के अंदर अंदर पकड़नी होगी और अगर तुम किसी और एग्जामिनी से फाइट करते हो तो तुम डिस्क्वालीफाई हो जाओगे और हम लोग तुम लोगों को एक दूसरे से बहुत दूर टेलीपोर्ट करेंगे तो फाइट होगी ही नहीं। फिर मकाटो टेस्टिंग एरिया में आ जाता है और इन्वेस्टिगेशन का इसे पता लगाता है यहाँ पानी, फिश, फ्रूट सब है और जैसे टीचर ने बोला था सब एग्जाम देने वाले एक दूसरे से बहुत दूर दूर हैं। वैसे भी ये जगह मेरे लिए तो जन्नत जैसे है क्योंकि पहली बार गॉडेस ने मुझे वेस्टलैंड में फेंक दिया था। तभी उसको रेड बॉल दिखती है। मकोटो इंस्ट्रक्शन रीड करता है जिसमें लिखा था हर बॉल को किसी स्पेसिफिक मैटर से ही पकड़ा जा सकता है, नहीं तो वो टूट जाएगी और रेड बॉल को फिजिकल स्ट्रेंथ से पकड़ना था। मकोटो बहुत ही स्लोली रेड बॉल को पंच करता है लेकिन तब भी उसकी पावर से रेड बॉल टूट जाती है। मकोटो बोलता है ये सब क्या हो रहा है। नेक्स्ट उसको येलो बॉल दिखती है जो मैजिकल अटैक से पकड़ना था। मकोटो फायर बॉल से अटैक करता है जिसकी पावर से येलो बॉल भी टूट जाती है। फिर उसको ब्लू बॉल दिखती है जिसको रेंज अटैक से पकड़ना था। मकोटो के पास नॉर्मल बो एंड एरो था जिसको वो यूज करता है लेकिन उसके बाद भी ब्लू बॉल टूट जाती है। मकोटो बोलता है शायद मेरी पावर ही बहुत ज्यादा है इसलिए ऐसा हो रहा है और वैसे भी अभी तक मैं स्ट्रेंथनिंग काई को यूज कर रहा था। फिर वो उसको डिसेबल कर देता है और रेड बॉल को टच करता है और वो भी टूट जाती है। फिर मकोटो को बॉल पकड़ते पकड़ते रात हो जाती है। उसकी पावर से सभी बॉल टूट रही थी और आज रात मकोटो को बाहर ही गुजारनी पड़ती है। गुस्से में मकोटो ऐसा बैरियर बनाता है जिसको टच करने से बहुत दर्द होगा और सो जाता है। जब वो सुबह उठता है उसके बैरियर की वजह से बहुत सारे मॉन्स्टर मर चुके थे। लगता है भाई ने रात में मूली के परांठे खाए थे। मकोटो उन सब मॉन्स्टर को फेंक देता है और फेस वॉश करता है और सोचता है बाकी एग्जामिनी क्या कर रहे हैं। उसको अपनी इन्वेस्टिगेशन काई से पता चलता है कि एल्फ एग्जामिनी यहाँ से चला गया है और बोलता है अब मुझे भी जल्दी जल्दी सभी बॉल लेनी होगी। फिर वो ब्लू बॉल लेने की प्लानिंग करता है। फिर मकोटो बोलता है मुझे बहुत धीरे से एरो चलाना होगा। फिर वो एरो फायर करता है, वो बॉल को लगता भी है लेकिन इस बार बॉल ही गायब हो जाती है। मकोटो को इन्वेस्टिगेशन काई से पता चलता है कि बॉल टेलीपोर्ट हो गई और वो गुस्से से बोलता है क्या मैं इस पूरे टेस्टिंग एरिया को ही जला दूं, लेकिन फिर शांत हो जाता है और फिर से फोकस करके एरो चलाता है और बॉल नॉर्मल होकर गिर जाती है। मकोटो जमीन में रगड़ के बॉल पकड़ता है और बहुत खुश होता है। तब तक ह्यूमन एग्जामिनी भी चला गया था। मकोटो बोलता है वो लोग ड्रॉप आउट लेके बाहर जा रहे हैं ना कि पास होके। फिर शाम हो जाती है। इस बार मकोटो येलो बॉल लेने वाला था। वो अपने आप को काई से वीक करता है और अपने फायर बॉल को बहुत छोटा कर लेता है। फिर अटैक करता है। इस बार येलो बॉल नॉर्मल होकर नीचे गिरती है जिससे मकोटो बहुत खुश होता है। टेस्ट को एंड होने में एक दिन बस बचा था।
रात में मकोटो कुछ खाता है और उसको पता चलता है टेस्टिंग में न्यू एग्जामिनी आया है। मकोटो बोलता है वो लोग मुझे परेशान नहीं करते तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है उनसे। सुबह मकोटो उठता है जहां इस बार मॉन्स्टर के साथ साथ एक असैसिन भी था। वो सोने का नाटक कर रहा था और मकोटो पर हमला कर देता है, जिसको मकोटो ब्लॉक कर देता है। फिर वो असैसिन इनविजिबल हो जाता है, लेकिन मकोटो को काई की हेल्प से वो दिख रहा था। मकोटो उससे दूर जाता है, लेकिन वो एग्जामिनी उसको पकड़ के उस पर चाकू से हमला करता है। मकोटो उस चाकू को तोड़ देता है और बोलता है इस छोटे मोटे चीजों से तुम मुझे नहीं मार सकते, और देखता है उसके हाथ में तो कट लग गया है जिसमें पॉइजन था। मकोटो बोलता है तुम्हारी वजह से सभी एग्जामिनी भाग गए थे, तुम मुझे यहाँ मारने आए हो क्या? असैसिन बोलता है मैं तुम्हें यहाँ मारने तो नहीं आया था, लेकिन तुमने मेरा चाकू तोड़ दिया, अब तो तुम्हें मरना ही होगा। मेरे चाकू में इंस्टेंट पॉइजन लगा था जिससे कोई भी मर जाएगा। मकोटो बोलता अच्छा ऐसा था क्या, लेकिन मैं तो जिंदा हूँ। असैसिन बोलता है तुमने पॉइजन न्यूट्रलाइज कर दिया, लेकिन कैसे? मकोटो बोलता है तुम मुझे बताओ तुम्हें यहाँ किसने और क्यों भेजा है? असैसिन बोलता है मुझे क्लाइंट के बारे में तो कुछ नहीं पता, मुझे तो असैसिन गिल्ड से मिशन मिला था बस। मकोटो बोलता है अच्छा ऐसा है, और असैसिन को पैरालाइज कर देता है और बोलता है तुम मेरे एग्जाम के बीच में आ रहे हो। असैसिन बोलता है तुमने पॉइजन न्यूट्रलाइज कैसे किया वो तो बताओ। मकोटो बोलता है वो मुझे अभी अभी न्यू गिफ्ट मिला है जिससे किसी भी पॉइजन का असर मेरे ऊपर नहीं होता, और दौड़ के आता है और असैसिन को किक मार के दूर फेंक देता है और रेड बॉल लेने जाता है। लेकिन सभी रेड बॉल टूटी हुई थी क्योंकि मकोटो की बॉडी से माना निकलता रहता था, जिससे उसकी फिजिकल अटैक बहुत स्ट्रांग थे और उसकी बो में भी मैजिक था। फिर उसको याद आता है उसके पास तो एक चाकू भी है। फिर मकोटो चाकू से रेड बॉल पर अटैक करता है जिससे वो बॉल टेलीपोर्ट हो जाती है। मकोटो फिर से चाकू से अटैक करता है और रेड बॉल नॉर्मल होकर गिर जाती है। अब मकोटो के पास सभी बॉल थी जिससे वो बहुत खुश था और गोल्डन फैदर निकालता है और जाने लगता है और बोलता है ये तीन दिन मैं कभी नहीं भूलने वाला। वो सभी एग्जामिनी के पास आता है जहां वो सब उसको घूर के देख रहे थे क्योंकि असैसिन की वजह से उनको ड्रॉप आउट लेना पड़ा था। टीचर को लगता है मकोटो भी ड्रॉप आउट लेके आया है। मकोटो बोलता है मैं तो एग्जाम पास करके आया हूँ, ये देखो मेरे पास तीनों कलर की एक एक बॉल है। टीचर तीनों बॉल देख के हैरान होता है और बोलता है मैंने तो बोला था जिसमें तुम बेस्ट हो उस कलर की तीन बॉल लेके आना, हर कलर की नहीं। ऐसा एग्जाम तो आज तक किसी ने पार नहीं किया, ऐसा करना पॉसिबल ही नहीं था। फिर मकोटो अपने होटल में आ जाता है जहां वो सीकी को बताता है उन लोगों ने मुझे टेम्पररी टीचर रख लिया है और बोलता है हमारे पास अभी थोड़ा टाइम है, हम हॉट पॉट खाने रेस्टोरेंट चलते हैं। फिर सीन सिन पर आता है जो लेक के पास आ गई थी। मियो अभी भी ट्रेवल कर रही थी। मकोटो का एग्जाम लेने वाला टीचर दूसरी टीचर को बताता है उसने एग्जाम पास कर लिया। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का ये बहुत से टीचर थे तो इस बार का एग्जाम बहुत मुश्किल था, तब भी उस लड़के ने एग्जाम पास कर लिया, वो भी तीनों कलर की बॉल लाकर, जो करना इम्पॉसिबल था। लेडी टीचर बोलती है ये तो बहुत इंटरेस्टिंग बंदा लगता है होता है। और यहाँ ही ये पार्ट खत्म होता है। ये आउटगोइंग एनिमे है जिसके आगे के थोड़े बहुत एपिसोड जैसे ही आते हैं मैं उनको एक्सप्लेन कर दूंगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बता देना। ओके।